हेलो hello friends, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मैं भी ठीक हूँ। मैं सुमन और आप देख रहे हैं suman gangwar ki kicten channel। आज मैं मखाने और स्नैक्स की रेसिपी लेकर आई हूँ। वो बहुत हेल्दी और बहुत टेस्टी लगती है। यह mkhana recipe, ये वो मखाने और गुड़ के साथ बनाएँगे। चलिए शुरू करते हैं, कैसे बनाते हैं।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने गैस ऑन कर लिया और कढ़ाई को रख दिया। कढ़ाई अच्छे तरीके से गर्म हो गई है। अभी यहाँ पे मैंने आधी कटोरी तिल ले लिए हैं। देखिए, आधी कटोरी तिल है ये मैंने ले लिए। इन्हें फिर भूनना है, फ्राई करना है अच्छे से। हल्की आंच पे ही, मिडिल फ्लेम पर ही, और इन्हें चटक।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने तिल को कढ़ाई में डाल दिया और इन्हें भून लेते हैं। इन्हें अच्छे तरीके से भूनेंगे। जब तक हमारे तिल चटकने न लगे तब तक हम इन्हें भूनेंगे और अच्छी तरीके से भूनते हैं। ये तिल में खुशबू आने लगती है और, और चटकते रहते हैं, बहुत अच्छी तरीके से भुन जाते हैं। चलिए भून लेते हैं इसे। कम से कम तीन चार मिनट तक लगातार भूनेंगे इन्हें। हर टाइम चलाते चलाते भूनने हैं। यहाँ पे हमारे तिल भून के रेडी हो रहे हैं, भून चुके हैं। देखिए थोड़े थोड़े से कलर चेंज हो रहा है इनमें। हमारे तिल भून चुके हैं।
देखिए, यहाँ पे मैंने तिल निकाल लिए हैं। ये अच्छे तरीके से भुन गए, बिल्कुल चटक गए। इनके भुनने की पहचान होती है, इनमें खुशबू आने लगती है और ये चटकने लगते हैं। इनमें बहुत अच्छी खुशबू आ रही है।
फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने वही कढ़ाई ले ली और उसमें बिना ऑयल डाले गरम कर लिया और यहाँ पे मखाने डाल लिए हैं। यहाँ पे इन्हें अच्छे तरीके से भूनेंगे और मतलब उतने टाइम तक भूनेंगे जी हमारे धीरे मीडियम लो फ्लेम पर ही हमें भूनना है इनके लिए कि हमारे मखाने जल ना पाएँ। इन्हें अच्छे तरीके से भूनेंगे, बिल्कुल करारे करारे हो जाएं उस स्टेज तक भूनना है हमें। चलिए भून लेते हैं इन्हें अच्छे तरीके से। ये काला काला कुछ नहीं है, इसमें सिर्फ वो मखाने का छिलका रह गया है, वही है। इसे करारे होने के बाद में निकाल दूँगी। यहाँ पे हमारे मखाने भुन चुके हैं, थोड़े क्रश होने तक और भून लेते हैं। मेरे मखाने भुन चुके हैं। गाइस, यहाँ पे हमारे मखाने बन चुके हैं और हमने निकाल के रख दिए एक साइड में। यहाँ पे वही कढ़ाई ले ली है और एक कटोरी गुड़ ले लिया है। अब इसमें डाल देंगे। इसमें ऑयल वगैरह कुछ नहीं डालेंगे और गुड़ डाल देते हैं। गुड़ को मैश करने के लिए उसके लिए दो चम्मच पानी डालेंगे। ज़्यादा बिल्कुल भी पानी नहीं डालेंगे, सिर्फ दो ही चम्मच पानी डालेंगे और इसे मैश करते हैं और बिल्कुल इसका चाशनी की तरह बना लेते हैं। कोई वैसे चाशनी नहीं बनानी है, एक तार या दो तार की चाशनी नहीं बनानी है हमें। यहाँ पे हमें सिर्फ उसे मैश करना है।
तब तक हम इसे मैश करेंगे। बिल्कुल ये घुल जाए पानी में। बिल्कुल लो फ्लेम पर ही भूनना है इसे, चलाना है, वरना हमारा गुड़ जल जाएगा। इसे मैश कर लेते हैं तब तक। वैसे तो ये फ्रेंड्स खाने में बहुत ही अच्छे, बहुत ही टेस्टी लगते हैं। यहाँ पे हमारा गुड़ मैश होके तैयार हो गया है, बिल्कुल चाशनी की तरह बन गया है। ये थोड़ी देर और चलाएँगे, तब तक हमारा मैश हो जाएगा। थोड़ी थोड़ी सी इसमें गांठ जैसी लग रही है, इसे हम वो भी मैश कर लेते हैं। बिल्कुल खूब अच्छे तरीके से इसे चलाते चलाते ही मैश करेंगे, क्योंकि ये नीचे से लग ना जाए, क्योंकि गुड़ हमारा बहुत जल्दी से लग जाता है और इसमें स्मेल बिल्कुल अच्छी नहीं आती है।
इसीलिए इसे खूब चलाते चलाते इसे भुनेंगे और अच्छे से चाशनी बना लेते हैं इसकी। देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी चाशनी बन चुकी है। बिल्कुल इसी तरीके से बन गई है हमारी चाशनी। अब इसमें हम एक चम्मच घी डालेंगे, क्योंकि ये हमारी चाशनी बहुत टाइट हो जाएगी और इसमें घी डालेंगे तो अच्छे तरीके से और घी को इसमें बिल्कुल मैक्स, मैश कर लेंगे और बिल्कुल मिक्स हो जाएगी हमारी चाशनी। उस तरीके तक हम बिल्कुल इसे मैश करेंगे और मैश करते करते चलाएँगे। देखिए हमारी चाशनी बन के तैयार हो चुकी है। ये बिल्कुल घी इसमें मेल्ट हो गया, मिक्स हो गया। अब इसमें मखाने डाल लेते हैं। मैंने यहाँ पे मखाने डाल लिए और इन्हें खूब अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और खूब अच्छे से इन पे गुड़ इसमें खूब अच्छे से लग जाए, इसलिए इनमें खूब अच्छे से मिक्स करेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने ये मखाने डाल दिए गुड़ में और अब इन्हें अच्छे तरीके से मिक्स कर लिया है। यहाँ पे प्लेट ले ली, प्लेट में एक घी लगा के, Desi ghee लगा के और उसके ऊपर से मैंने तिल डाल दिए हैं। जो तिल भून के रखे थे वही तिल डाल के डाल दिए इसमें। अब इनके ऊपर वो मखाने का मिक्सचर इस पर डाल देंगे और इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तिल के ऊपर तिल अच्छे तरीके से उलट पलट करके लगा लेंगे। और ऊपर से भी इनके ऊपर जो तिल बचे रखे थे उनको भी डाल लेते हैं अच्छे से और खूब गरम गरम में ये अच्छे से लग जाएँगे और इन्हें ठंडे होने के लिए रख देते हैं। इन्हें ठंडा होने के लिए रख देते हैं थोड़ी देर के लिए और ये ठंडे हो जाएँगे। फिर इन्हें एक बिल्कुल अलग अलग हो जाएँगे। एक एक मखाना बिल्कुल अलग हो जाएगा और ये बिल्कुल बहुत ही टेस्टी और हेल्दी रहते हैं। देखिए यहाँ पे मेरे बन के रेडी हो चुके हैं और ये कितने सुंदर और कितने अच्छे लग रहे हैं। अब इन्हें आप कितने भी दिन के लिए स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होते हैं और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी रहते हैं।
देखिए कितने सुंदर लग रहे हैं ना, आप एक बार ज़रूर बना कर देखिएगा। अगर मेरी रेसिपी आपको अच्छी लगे तो मेरे वीडियो को लाइक एंड शेयर करना और कमेंट करके बताना मेरी रेसिपी कैसी लगी है। आप एक बार बनाकर टेस्ट करके ज़रूर देखना और कमेंट करके बताना ज़रूर प्लीज़। और मेरे लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना। Thank you, धन्यवाद।